हाय मेरी ब्यूटीफुल यूट्यूब फैमिली, आप सबको मेरी तरफ़ से यानी कि Seema jaitly की तरफ़ से हैप्पी न्यू ईयर। आप सबका नौ वर्ष मंगलमय हो, आप सब खूब तरक्की करें, खूब फले फूलें। आज है सैटरडे और आज है फ़र्स्ट जनवरी। आज मेरा haircut का वीडियो जाता है, लेकिन तो आज मैं कोई नया haircut का वीडियो नहीं पोस्ट कर रही हूँ। जितने भी मैंने पिछली साल, मतलब पिछली साल मैंने जितने भी haircut किए थे उनको मिक्स करके मैंने एक वीडियो बनाया है, जिसमें आप आसानी से देख सकते हो, सीख सकते हो कितनी तरह के haircut होते हैं और किस किस तरह से मैंने स्टेप haircut या फिर लेयर haircut किया है। वीडियो अच्छा लगे make sure like share comments जरूर करिएगा। और साथ ही अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा। जितना आप लोग इतने सालों से मुझे प्यार देते आए हो, आगे भी इसी तरह से अपना प्यार और सपोर्ट देते रहेगा। Thank you so much और एक बार फिर से आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। आपका नया साल मंगलमय हो।
आज का जो ये वीडियो है बहुत ही ज़्यादा हट करके है। इसमें मैंने अपने काफ़ी सारे haircut एक साथ दिखाए हैं जो मैंने अभी तक के, मतलब सारे तो नहीं दिखाए हैं, कुछ कुछ झलक आपको दिखाई है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। इस वीडियो में आप काफ़ी कुछ सीख सकते हो। ये मेरे जो है आप कह सकते हो निचोड़ है। तो इस तरह से मैंने पहले तो एक लंबे बालों में haircut कर रही हूँ और ये फ्रंट से कर रही हूँ, जैसे आप देख सकते हो, और इनका हेयर काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग था। तो इसमें मैं फुल लेयर्स haircut कर रही हूँ और आप जैसे देख सकते हो इस तरह से तिरछा करके कर रही हूँ। इस वीडियो में मैंने कुछ नया करने की सोची है। I hope आपको अच्छा लगे, और अच्छा लगे तो अपने सजेशन ज़रूर मेरे साथ शेयर करिएगा। इनका ये haircut हो गया है। अब इसके साथ आप देख सकते हो कितना सुंदर लुक आया है, मतलब थोड़ा-थोड़ा ही haircut हुआ है और काफ़ी अच्छा लुक आया। अब ये दूसरा haircut, ये एक छोटी बच्ची का haircut है और इसको मैंने बेबी ब्लंट haircut किया है। तो इस तरह से मैंने इस वीडियो में काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट अपने दिखाए हैं। सारे तो नहीं दिखाए हैं, सारे तो मेरे बहुत ज़्यादा haircut हैं, बस कुछ जो है मेरे पास जो क्लिप पड़ी हुई थी उन्हीं के साथ मैंने शेयर किया है। क्लिप तो काफ़ी पड़ी हैं। <laughs> तो ये देखिए, ये बेबी haircut है, ये बेबी ब्लंट haircut है, <laughs> क्यूट सी बेबी। अब मैं आपको तीसरा ये दिखा रही हूँ, ये भी लॉन्ग हेयर पे है और ये थोड़ा सा सिंपल haircut है, यानी बैक से इसको स्ट्रेट किया गया है और फ्रंट से थोड़ा सा लुक चेंज किया गया है। तो ये देखो, और इनको जो है अपना haircut काफ़ी शॉर्ट कराना था, लेकिन मैंने कहा नहीं भाई ज़्यादा शॉर्ट ना कराओ, हाँ ठीक ठीक ले लो। तो देख सकते हैं ये इनका haircut हुआ है और काफ़ी haircut हो गया, और ये मैंने फ्रंट से थोड़ा सा चेंज किया है। और ये सारे वीडियो आपने I hope देखे होंगे। किस किस ने ये सारे वीडियो देखे हैं प्लीज़ कमेंट डाउन ज़रूर करिएगा। तो ये इनका थोड़ा सा फ्रंट से चेंज हुआ है। अब ये एक लॉन्ग हेयर का मैं और दिखा रही हूँ, ज़्यादातर मैंने लॉन्ग हेयर के ही आपको दिखा रही हूँ, शॉर्ट के भी हैं बीच बीच में।
और बहुत ज़्यादा लाइट हेयर पे मैंने किस तरह से किया है, किस तरह से मैंने चैलेंज एक्सेप्ट किए हैं, सब कुछ इस वीडियो में ही आपको दिखेगा। तो ये लॉन्ग हेयर पे भी मैं फ्रंट कर रही हूँ और ट्विस्ट करके आगे से फ्रंट को ट्विस्ट करके किया और फिर इस तरह से कंघी लगा करके तिरछा करती चली गई हूँ। तो I hope ये भी haircut आपको अच्छा लगा होगा और ये haircut, सारे haircut मेरे पड़े हुए हैं, उन्हीं में से मैं कुछ क्लिप आपको दिखा रही हूँ। बस ऐसे ही दिल कर आया यार कि कुछ जो है थोड़ा सा चेंज करती हूँ और मेरे इतने haircut हैं, इनको एक साथ इकट्ठा करती हूँ। सबको तो नहीं कर पाई, बस थोड़े सी जो क्लिप थी। तो ये जो haircut है ये भी मुझको काफ़ी अच्छा लगा, इंजॉय करके किया मैंने ये haircut और ये इनका लुक आया है। <laughs> और आप बाद में मेरे क्लाइंट्स को भी देख सकते हो haircut के बाद उनका रिएक्ट कैसा रहा है। तो <laughs> सब कुछ मैंने इस वीडियो में शेयर किया ये समझ सकते हैं ये मेरी मेमोरी है, मुझको जो बहुत ज़्यादा दिल से प्यारी है। और ये है एक थोड़ा सा एज लेडी के साथ और इनका जो है इनको बहुत ज़्यादा शॉर्ट haircut कराना है, मतलब साड़ी भी पहने तब भी अच्छा लुक आए और मतलब बहुत ज़्यादा शॉर्ट भी ना हो। इनको जो है कराना था बॉब कट, लेकिन मैंने कहा कि बॉब कट मत कराओ, मैं आपका थोड़ा सा शॉर्ट में ही अच्छा सा एक लुक देती हूँ, डिफरेंट सा, जो आपको शॉर्ट भी नहीं, शॉर्ट भी लगेगा बट अच्छा लगेगा। तो ये haircut मैंने इस तरह से किया है। अब मैंने जो है क्या किया है, बालों को जो लेयर कट दिया है उसके बाद मैं बीच से बालों को उठा रही हूँ, यानी कि टेंपल एरिया से, और उसमें मैं इस तरह से कट कर रही हूँ। तो ये haircut का तरीका भी काफ़ी easy है और सारे ही easy हैं, तो आप इनसे कुछ सीख सकते हैं। और ये सब अगर आपने पूरे वीडियो नहीं देखे हैं तो पूरे वीडियो भी जा कर के चेक कर सकते हैं। इनमें से कुछ का लिंक मैं आपको दे दूँगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। मुझको अच्छा लगेगा, आप लोग इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइएगा कि ये जो मेरी एक कोशिश थी, बहुत दिन से सोच रही थी, लेकिन इतने सारे वीडियो को इकट्ठा करके एक बनाना और साथ में बहुत लंबा वीडियो भी ना हो, ये एक थोड़ा बहुत चैलेंज तो था, जिससे ऐसा भी ना लगे कि आपको कुछ समझ ही नहीं आया। तो इस तरह से एक वीडियो बनाया और ये देखिए इनका haircut हो गया, शॉर्ट भी हुआ है बट बहुत ज़्यादा शॉर्ट नहीं है और अच्छा भी लग रहा है। जैसे साड़ी भी पहनेंगी या सूट है जो भी ड्रेसेस पहनती है उनके साथ ये अच्छा लुक जाएगा। Thank you. <laughs> अब मैं आपको एक और बेबी haircut दिखा रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा क्यूट सी बेबी का haircut है, जैसे आप देख सकते हो। तो मैंने सबको इस वीडियो में ऐड करने की कोशिश की है, मतलब बेबी को भी, बच्चों को भी और बड़ों का भी, और light hair, long hair, multi steps, layer steps.
अब ये haircut को मैंने किस तरह से, अगर आप ये डायरेक्ट करते हो तो इस तरह से फिनिशिंग के लिए आप ना बालों को उठा लिया करो, उसके बाद फिर एक बार चेक कर लिया करो कि नीचे कोई बड़ा बड़ा तो नहीं है बाल। बस मैंने कंघी से सेट कर दिया है और ये इनका फाइनल haircut हो गया। ये मेरी क्यूट सी बेबी। <laughs> अब एक मैं आपको ये haircut दिखा रही हूँ। ये लॉन्ग हेयर में मल्टी स्टेप्स haircut है। इसको मैंने दो भागों में आगे डिवाइड कर दिया है। अब मैं पीछे से haircut स्टार्ट की हूँ, वो भी ऊपर के बालों में। तो ये देखो किस तरह से कर रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा easy वाला haircut है और लेकिन बहुत ही सुंदर वाला है। तो मैंने क्या किया, नीचे की एक लेयर और बीच की लेयर को मिलाया है, ये देखो। तो ये haircut बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही खूबसूरत वाला है, ये ज़रूर चेक करिएगा। और इसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, सारे वीडियो के दे दूँगी और सबके नाम डाल के दे दूँगी कि बेबी haircut है ये और ये लॉन्ग haircut है। तो ये इनका फाइनल haircut हुआ है, लॉन्ग बालों में मल्टी लेयर्स हुआ है। तो ये काफ़ी खूबसूरत लगता है और इस haircut को आप कैटरीना कैफ स्टाइल भी कह सकते हैं। काफ़ी मतलब बहुत ही प्यारा वाला haircut है। तो I hope आपको ये haircut भी मेरा अच्छा लगा होगा। नहीं अच्छा लगा है तो जाके <laughs> देख लीजिएगा। और मेरी कोशिश रही है कि सारे क्लाइंट्स को मैं खुश करके भेजूँ। और एक ये फिर मैं लॉन्ग में दिखा रही हूँ और ये मैं आगे से कर रही हूँ, इसमें लेयर्स किए हैं धीरे धीरे जो है मतलब थोड़ी थोड़ी लेयर ले करके। तो तिरछा ही haircut किया है, बिल्कुल तिरछा करना है इसमें आपको, ये देखिए। और स्पीड मैंने बढ़ा दी क्योंकि अगर स्पीड नहीं बढ़ाती तो ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाता। तो ये इस तरह से haircut फ्रंट का आया है और बैक का आया है। अब जो मैं आपको haircut दिखाने जा रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग मेरे साथ था और इनका आप देख सकते हो बाल काफ़ी ज़्यादा पतला है और ये कटने के बाद इस तरह से आया है। और इस वीडियो में आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा मुझको प्यार भी दिया है। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ। और मुझको मतलब Parlour के काम में सबसे बढ़िया जो लगता है ना वो haircut ही लगता है। आपने देखा इनका काफ़ी ज़्यादा पतला बाल था और इसको मैंने किस तरह से किया है, बीच से मैंने दो भागों में डिवाइड कर दिया है और दो भागों में डिवाइड करने के बाद इस तरह से मैं इनका लेयर स्टेप्स दे रही हूँ। अच्छा, आप Parlour में सब काम करते हो, सब लोग जो है मतलब चाहे मेकअप हो, चाहे वैक्सिंग हो, फेस फेशियल हो, मतलब कुछ भी काम हो एक्स वाई जेड, हर कोई सराहना करता है। लेकिन haircut ऐसी चीज़ होती है कि लोगों की पर्सनालिटी चेंज करता है। अगर इसमें आपको मेरी मेरी सोच है ये, अगर इसमें आपका क्लाइंट्स आपसे खुश होके जाता है तो बहुत ज़्यादा सुकून होता है, क्योंकि ये पूरी उनकी पर्सनालिटी को।
ये ना बहुत दूर से आई है haircut कराने।
और कैसा बहुत सुंदर हुआ है मेरा haircut, मैंने सोचा भी नहीं था ऐसे। ऐसा फर्स्ट टाइम है।
हाँ?
ये भी बता रही ऐसा फर्स्ट टाइम है।
हाँ?
और ये आपकी वजह से हुआ।
अरे नहीं। तो अगर आपको
हाँ, ये अगर haircut अच्छा लगे तो आप इनके Parlour जरूर आइए पहले haircut कराने भाई।
है ना?
तो ये अगर आपको हेयर कट अच्छा लगे, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, शेयर,
शेयर करिए सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब।
सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू.
हाथ तो हिला दो।
देखो पीछे, और ये बेटी का भी हमने हेयर कट किया है। अब
तो बस क्लाइंट्स का जो प्यार होता है ना, ये बहुत ज़्यादा सुकून देता है। और ये सारे हेयर कट लॉकडाउन से पहले के हैं, बहुत पहले के हैं। तो आई होप आप लोग ये ना सोचिएगा कि मास्क वगैरह नहीं लगाया है। और अब एक मैं आपको और बहुत ही सिंपल सा हेयर कट दिखा रही हूँ। बिल्कुल पीछे से मैंने स्ट्रेट हेयर कट दिया है, ये देखिए। और इसमें कोई ज़्यादा जो है वो नहीं किया है और ये सिर्फ सिंपल सा हेयर कट था। अब ये वाला जो हेयर कट दिखा रही हूँ, ये वाला हेयर कट है, बैक से हेयर कट नहीं है, सिर्फ फ्रंट से। वो वाला बैक से था, ये सिर्फ फ्रंट से है। तो आप जैसे देख सकते हो, किसी में मैं स्वेटर पहने हूँ, किसी में वुलन क्लॉथिंग पहने हूँ, किसी में कॉटन। तो ये सारे मेरे पुराने वीडियोस हैं, इसलिए आप ये ना सोचिएगा कि मास्क नहीं लगाएं। सब लॉकडाउन से पहले की, तब कोई कोरोना वगैरह नहीं था। तब देखो लोग मतलब गले भी लग रहे हैं, ये भी हो रहा है। अब तो देखो दूर दूर लोग एक दूसरे से रहते हैं, क्या ज़माना आ गया है। तो ये देखिए सब सही भी हो जाएगा, सब सही हो जाएगा। तो ये देखिए मैं फ्रंट से लेयर्स कर रही हूँ और इस तरह से किया है और दोनों तरफ से ही किया है। तो ये वाला भी हेयर कट अगर आपके जो है सिर्फ फ्रंट से अपने आप को जो है हेयर जो है लुक चेंज करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अच्छा, इसमें मैंने ये भी किया है और इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा चेंज और किया है। तो दोनों देखिएगा, ये देखिए ये स्टेप्स आ गए हैं। तो ये डिफरेंट है, ये इस, इस तरफ स्टेप्स हैं और इस तरफ प्लेन है। तो आपको कौन सा अच्छा लग रहा है ज़रूर बताना। तो ये वाला मुझको ज़्यादा अच्छा लगा है। अब इनकी साइड पार्टिंग कर दो, चाहे इधर की कर दो चाहे उधर की कर दो, दोनों तरफ ही काफ़ी सुंदर सा ये लुक आया है।
नहीं। फ्रंट से ही हेयर कट कराना था और बैक से नहीं और मेरा हेयर कट बहुत अच्छा हुआ है।
अब एक हेयर कट मैं और ये दिखा रही हूँ, ये मेरे पास बेंगलोर से आई थी हेयर कट कराने के लिए और इनके भी बाल बहुत ज़्यादा हैवी तो नहीं है। इसमें भी जब हैवी हेयर नहीं होते तो आप किस तरह से हेयर कट किया करो, देखो आप बैक से ही किया करो और दो भागों में बालों को डिवाइड कर दिया करो और उसमें आप अपने हाथों को धीरे धीरे ऊपर लेकर के जाया करो। जितने भी लाइट हेयर होते हैं मैं अधिकतर इस तरह से करती हूँ, इससे काफ़ी घनापन आ जाता है बालों में, वॉल्यूम बहुत अच्छी आ जाती है, बाउंसी हो जाते हैं। तो सिर्फ मैं क्या करती हूँ, क्योंकि ज़्यादा हेयर नहीं होते हैं तो दो ही भागों में बालों को डिवाइड करती हूँ, पीछे से दो लेयर में, और इस तरह से मैं धीरे धीरे करती हूँ। फिर दोनों को मिक्स कर देती हूँ और उसके बाद देख लेती हूँ। और सारा हेयर कट मैं बैक से ही करती हूँ, अगर पीछे से किसी को कम छोटा चाहिए तभी करती हूँ। तो ये हेयर कट भी काफ़ी अच्छा लगा था और इनको थोड़ा सा शॉर्ट ही रखना था क्योंकि मतलब कह रही थी कि अब बार बार तो मैं कानपुर आ नहीं पाऊँगी। अच्छा हाँ, बहुत से लोग पूछते हैं आप कहाँ से हो, तो आज मैं और आपको बता दे रही हूँ मैं यूपी कानपुर से हूँ और कानपुर में ही मेरा Parlour है। अब इसमें हल्का सा ड्रायर लगा दूँगी और बाकी आप इनका haircut खुद देख लीजिए कितना।
I had a wonderful experience.
लग रहा है।
Experience with Seema uh, having a haircut done. Thank you so much.
अब ये एक haircut और मैं आपको दिखा रही हूँ। इसमें आपको क्या करना है कि बैक से ज़्यादा कुछ स्टाइल नहीं देना है, सिर्फ आपको फ्रंट से ही देना है। अच्छा, ये haircut करते समय मेरा हाथ ना पता नहीं कैसे लेफ्ट ही दिख रहा है, जबकि मैं लेफ्ट हैंड यूज़ ही नहीं करती हूँ, राइट से करती हूँ। और ये वीडियो किस तरह से शूट हुआ मुझको भी नहीं पता। इसमें मैं ऐसा लग रहा है मैं लेफ़्ट हैंड से कट कर रही हूँ, लेकिन <laughs> मैं राइट से ही करती हूँ। तो ये haircut भी काफ़ी खूबसूरत है। इसमें आप धीरे धीरे स्टेप्स दिए हैं फ्रंट से, और ये देखिए, तो ये haircut बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है, गर्ल्स के लिए भी अच्छा लगता है, मतलब हर किसी को अच्छा लगता है। जितने भी haircut मैं देती हूँ ना, सब सारे सबके ऊपर अच्छे लगते हैं। इसमें ना फोर, मतलब मैं जो है फिंगर का सहारा लेकर के जो है आइडिया लेती हूँ। तो फोर अंगुल जो है मतलब ऊपर से मैंने स्टेप देने शुरू किए, बिल्कुल नीचे से नहीं देने। अगर आप बिल्कुल नीचे से दोगे तो थोड़ा सा लुक अच्छा नहीं आएगा, जेंट्स लुक आ जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और फ्रंट से आपको जितना शॉर्ट करना है आप कर सकते हो। फिर थोड़ा सा लेयर्स दे दी है, मिक्सिंग कर दी है इस haircut में मैंने, तो ये भी काफ़ी सुंदर सा लग रहा है। इसमें अगर आपको पफ बनाना है तो पफ बना सकते हो, ऐसे रखना है तो ऐसे रख सकते हो। बैक से मैंने बिल्कुल सिंपल सा कर दिया है, प्लेन, और फ्रंट का ही मैंने लुक चेंज किया है। तो कई बार ऐसा होता है आपका क्लाइंट्स बैक से चेंज नहीं चाहता है, फ्रंट से ही चाहता है, तो आप फ्रंट से लुक इनका चेंज कर सकते हो। तो ये ये हेयर कटिंग का फाइनल हुआ है। कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। ये मैंने जो है अच्छा लग रहा है मुझको तो। अब मैं आपको एक और haircut दिखाती हूँ। ये भी काफ़ी लाइट हेयर्स में है, बहुत ही ज़्यादा पतले बाल हैं इनके। इसमें मैं जो है आगे के बालों को इस तरह से छोड़ दे रही हूँ पहले, और बैक से जो है मैं करूँगी तो बैक से मैं इस तरह से पहले आगे के कर दे रही हूँ, और बैक से मैंने सारे बालों को लेकर के मतलब वही टू पार्ट्स में डिवाइड करके और इस तरह से करी। जितने पहले पतले बाल होंगे उनको निकाल दो। ये देखो इनमें कुछ जान नहीं है तो ये निकाल दो। इनको वैसे शॉर्ट कराना है, लेकिन आप इकट्ठा शॉर्ट मत करो, धीरे धीरे करो। और ये haircut मैंने करीब करीब 90 डिग्री पे पूरा haircut ले जा कर के किया है। तो फिर उसके बाद मैंने दोनों को मिला दिया क्योंकि बाल काफ़ी पतला है, तो इस तरह से कर दिया है। और बस मुझको अच्छा लगा ये वीडियो बना करके, और I hope आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ बताना ज़रूर, और, और हो सकेगा तो मैं इस तरह का एक और वीडियो दूंगी, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे और <laughs> वीडियो भी रखे हैं। तो ये कोशिश की है कि एक ही साथ आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिल जाएं, और बस मेरा एक मेरी याद भी बनी रहे <laughs> कि मेरा मैंने इतने सारे haircut करे, नहीं तो इधर वीडियो तो इधर उधर हो ही जाते। इस तरह से मैंने ड्रायर लगा दिया और सिंपल सा ये haircut काफ़ी खूबसूरत लगा। पहले और बाद में काफ़ी फ़र्क आया है, आप ज़रूर देख लीजिएगा। इस तरह से आप क्लचर से भी सेट कर सकते हो या फिर इस तरह से ड्रायर भी लगा सकते हो बालों को उल्टा कर करके। तो ये जो dryer setting step hair cut में ही होती है। वाओ, काफ़ी खूबसूरत लाया है ये haircut, देखिए ये पूरा मल्टी यानी कि 21 स्टेप्स में मैंने दिए थे, ठीक है। और इनका पहले वाला भी देख लेना और बाद वाला भी देखिएगा। तो पहले की भी क्लिप मैंने डाली है कि नहीं पता नहीं, आगे आपको दिख जाएगी। तो ये इनका फाइनल haircut हो गया है और मेरा ये वीडियो भी आपको था, हाँ ये है पहले की और ये है haircut करने के बाद की। तो I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, अभी तक अगर आपने मुझको इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ मुझको इंस्टा पे फॉलो कर लीजिए, Seema jaitly वन के नाम से हूँ। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग और थैंक यू <laughs> और क्या बोलूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ध्यान रखिए।